नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे IMPORTANT CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन। देखिए, IMPORTANT CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये दो जगह आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे, जहां पर पेपर वन में नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वहां पर आपकी हेल्प की जाएगी। और आपको पता है कि अभी एच एस के exam की डेट आ गई है कि तेईस जुलाई को जो है वो exam हो जाएगा, तो एच एस के exam में भी जो है ये आपकी हेल्प करेंगे। हम नवंबर दो हज़ार बाईस के CURRENT AFFAIRS जो है वो आज डिस्कस करेंगे। लास्ट के आठ महीनों के CURRENT AFFAIRS जो है हम कवर करने की कोशिश करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, ये मंथ हमने जो है वो कवर कर लिए हैं अपने CURRENT AFFAIRS में। मई महीने का एक पार्ट जो है वो रह गया है, वो जल्दी ही जो है वो कवर कर लिया जाएगा थोड़े दिनों में। परंतु ये तो हमने दो हज़ार तेईस के फर्स्ट के जो स्टार्टिंग के जो मंथ हैं उनके कवर कर लिए हैं। ये भी ज़रूरी है कि लास्ट के जो दो मंथ बच जाते हैं नवंबर और दिसंबर दो हज़ार बाईस के, उनको भी हम कवर कर लें। तो नवंबर के CURRENT AFFAIRS जो हैं इस वीडियो में कवर किए जाएंगे और भी नेशनल इंटरनेशनल अफेयर का जो भी कंटेंट यहाँ से बनता है exam पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारा का सारा डिस्कस किया जाएगा। तो ये अभ्यास सीरीज़ है हमारी। अब देखो, जब आप exam की तैयारी कर ही रहे हैं तो कोई भी exam आपके लिए छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। बस अपनी तैयारी और अपने ऊपर विश्वास जो है वो पूरी तरह से रखिए, डेफिनेटली जो है वो अचीवमेंट मिलेगी। चलिए जी, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं which Indian conservationist won UNEP's champions of the earth award this year. तो बोलते हैं कि दो हज़ार बाईस का जो यूएनईपी का चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड दिया गया है वो किसको जो है वो दिया गया है। देखो, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो है वो इसका पूरा नाम है यूएनईपी का। अब ये चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड जो है वो देता है और इस वर्ष जो है ये अवार्ड किसको दिया गया, इस वर्ष इस वर्ष जो था ये अवार्ड दिया गया पूर्णिमा, पूर्णिमा देवी बर्मान को। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इनको जो था ये अवार्ड दिया गया। ये अवार्ड कब ज़्यादा चर्चा में जो है वो आया? ये अवार्ड उस टाइम चर्चा में आया जब यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने जो है वो ये अवार्ड जो है वो champion of the earth award जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो था वो दिया था। तो दो हज़ार अठारह में ये दिया गया था, तब ये चर्चा में आया। उसके बाद अब ये exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा ये अवार्ड दो हज़ार पाँच में जो था वो एस्टेबलाइज किया गया था। ये भी ध्यान रखना है, कई बार स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछ लेते हैं कि कब से एस्टेबलाइज किया गया है, तो दो हज़ार पाँच से एस्टेबलाइज किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये अवार्ड दो हज़ार अठारह में दिया जा चुका है और दो हज़ार बाईस में जो है ये पूर्णिमा देवी बर्मान को दिया गया। दिया कौन सी फील्ड में जाता है? तो देखो, जब यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम इसको देता है तो ये एनवायरनमेंट की फील्ड में जो अच्छा काम करते हैं उनको जो है वो दिया जाता है। ये भी आपने यहाँ से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोलते हैं who has won Major Dhyanchand Khel Ratna award 2022। तो बोलते हैं कि 2022 का जो मेजर मेजर खेल मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है वो किसको दिया गया? तो, तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022 का जो था वो किसको दिया गया? ये दिया गया सारथ कमल को। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सारथ कमल को जो था ये अवार्ड दिया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। आपने क्या ध्यान रखना है इस अवार्ड के बारे में? पहले तो आपने ध्यान रखना है कि ये खेल की फील्ड में हाईएस्ट अवार्ड है, सबसे हाईएस्ट अवार्ड अगर खेल की फील्ड फील्ड में कोई होता है तो यही अवार्ड जो है वो होता है। दूसरा आपने क्या ध्यान रखना है कि ये जो अवार्ड है इससे पहले इसको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाता था, परंतु इसका नाम जो था वो चेंज कर दिया गया, इसका नाम रख दिया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। ये भी पता होना चाहिए। 1991 में सबसे पहली बार ये अवार्ड जो था वो दिया गया था, या फिर पूछा जाए कि कब एस्टेबलाइज किया गया था तो 1991-92 में एस्टेबलाइज किया गया था। अब 2021 में ये अनाउंसमेंट किया जाता है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर जो है वो मेजर ध्यानचंद के नाम पर रख दिया जाएगा, और तब से इसका नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड पड़ गया है। और 2021 में ये भी ध्यान रखना है कि कब 2021 में जो था वो इसका नाम चेंज किया गया था। एग्जैक्टली कब किया गया था? 6 अगस्त 2021 को। मेजर ध्यानचंद कौन से खेल से संबंध रखते थे? तो ये हॉकी खेल से जो था वो संबंध रखते थे। और ये जो सारथ कमल को दिया गया है ये कौन सी खेल से संबंध रखते हैं? तो इनका भी ध्यान रखना है कि इंडिया के टेबल टेनिस के जो हैं ये खिलाड़ी हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और इनको जो है इस वर्ष ये अवार्ड दिया गया है। क्या एक ही अवार्ड दिया गया है? तो major major Dhyanchand major Dhyanchand Khel Ratna award तो एक ही दिया गया है, परंतु इसके अलावा जो है वो अर्जुन अवार्ड दिए गए हैं, द्रोणाचार्य अवार्ड दिए गए हैं, ध्यानचंद अवार्ड जो है वो दिए गए हैं। अर्जुन अवार्ड जो है ये भी खेल में जो अच्छा परफॉर्म करते हैं उन्हीं को दिया जाता है। 25 लोगों को जो था वो 2022 में दिया गया। द्रोणाचार्य अवार्ड ध्यान रखना है कि ये कोचेज़ को दिया जाता है, जो कोच होते हैं ना, जो खिलाड़ियों को सिखाते हैं उनको जो है वो दिया जाता है। तो ये सारा आपने डिटेल में यहाँ से जान लिया। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? बोलते हैं which of the following won the 2020 world cup title 2022। तो बोलते हैं कि 2020 जो क्रिकेट का कप होता है, विश्व कप, वो 2022 का खिताब जो था वो कौन सी कंट्री ने जो था वो जीता। तो, तो आपने ध्यान रखना है कि 2020 जो वर्ल्ड कप हुआ है, 2020 वर्ल्ड कप जो है वो किसके द्वारा जीता गया है? ये इंग्लैंड के द्वारा जीता गया है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब चलो ठीक है, इंग्लैंड ने जो है वो जीता है, परंतु इंग्लैंड ने जो है वो किसको यहाँ पर हराया है? तो इंग्लैंड ने जो था यहाँ पर पाकिस्तान को जो था वो हराया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। और आपने ध्यान रखना है कि इंग्लैंड ने ये टाइटल दूसरी बार जो है वो जीता है, ये पता होना चाहिए। साथ में ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए थे, तो विराट कोहली ने जो था वो सबसे ज़्यादा रन इसमें बनाए थे इस सीरीज़ में। और मोस्ट विकेट जो था वो किस किसके द्वारा ली गई थी, तो साहिब साहिब अल हसन के द्वारा ली गई थी। साकिब साकिब अल हसन नाम है इनका, इनका नाम भी आपने ध्यान रखना है।
तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से भी हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं India's first floating financial literacy camp in Dal Lake has been constructed by. तो बोलते हैं कि डल झील में भारत का पहला तैरता हुआ वित्तीय साक्षरता शिविर किसके द्वारा आयोजित किया गया है? ये डल झील है जम्मू कश्मीर की झील, तो जम्मू कश्मीर की ये झील है, यहाँ पर फर्स्ट एवर जो है वो फ्लोटिंग फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया। साक्षर करना है महिलाओं को या फिर फाइनेंशियल साक्षरता जो है वो देनी है, वो इसका मुख्य टारगेट था। तो ये स्टार्ट किया गया था इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से जान लेते हैं। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा जो था वो क्या किया गया, इनके द्वारा इंडिया का first floating financial literacy camp जो था वो डल झील में ऑर्गेनाइज करवाया गया। और ये जो ऑर्गेनाइज करवाया गया था ये, ये जो था वो निवेशक दीदी, इस तरह से नाम दिया गया है। निवेशक दीदी जो है वो कहा जाएगा, किसको कहा जाएगा निवेशक दीदी? ये कहा जाएगा उनको जो प्रमोट करेंगे फाइनेंशियल लिटरेसी को। और जम्मू कश्मीर की ये बात है। तो निवेशक दीदी आपने ध्यान रखना है, डल झील आपने ध्यान रखना है और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक आपने ध्यान रखना है। यही क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which Asian country is named as the host of 2023 IBA women world boxing championship. तो पहले तो पता होना चाहिए कि 2023 की जो IBA महिला विश्व मुक्केबाजी है की चैंपियनशिप है, इसको कौन जो है वो होस्ट करेगा। तो अभी बॉक्सिंग का तो देखो जो प्लेयर थे, कुछ पहलवान थे हमारे रेसलर, वो जो है वो विरोध कर रहे हैं, ठीक है। हम बात कर रहे हैं बॉक्सिंग की, तो इसके भी आपको कुछ प्लेयर पता होने चाहिए, परंतु आपको पहले तो पता होना चाहिए कि 2023 में होस्ट कौन करेगा। होस्ट किया जाएगा इंडिया के द्वारा, तब आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपने ये भी ध्यान रखना है कि IBA, ये IBA क्या है, तो IBA का पूरा नाम है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। ये इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है। 2023 में जो है महिला, महिलाओं की जो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप होगी वो इंडिया जो है वो इसकी मेज़बानी जो है वो करेगा। अब देखो जब भी आप बॉक्सिंग की बात सुनते हैं और महिलाओं की बात की जाती है तो मैरी कॉम, मैरी कॉम का नाम जो है वो सबसे पहले आपके माइंड में जो है वो आता है। मैरी कॉम के अलावा जो है वो एक और प्लेयर हैं जिनका नाम है निखत जरीन। निखत जरीन का नाम ध्यान रखना है, बॉक्सिंग से जो है वो संबंधित है। एक लेखा केसी भी हैं, ये भी बॉक्सिंग से ही संबंधित हैं। लेखा केसी के अलावा सरिता देवी हैं, ये भी बॉक्सिंग से ही संबंधित है। कई बार पूछ ले जाते हैं प्लेयर्स के नाम की किस खेल से जो है वो संबंधित हैं, तो वो इस तरह से आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं what is India's rank on climate change performance index 2023। Most important question की जब भी कोई इंडेक्स आता है तो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बोलते हैं कि इंडिया का क्या रैंक है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में। अब देखो ये जो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 निकाला गया, इसमें इंडिया का रैंक आया आठवां। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। देखो ये क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स आया तो 2022 में था, परंतु था ये 2023।
का। इंडिया के द्वारा यहाँ पर जो था वो दो पोजीशन जो था वो अपनी इम्प्रूव की गई as compare to previous one. अगर हम डिटेल से इसके बारे में जानते हैं तो डिटेल से आपको पता चलेगा कि इंडिया का प्लेस जो है वो एट्थ रहा है 63 कंट्रीज़ में से एट्थ नंबर जो है यहाँ पर रहा है। किसके द्वारा ये पब्लिश किया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो तो तीन एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो है वो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इनमें जो है वो एक जर्मन वॉच आ जाता है, एक न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट आ जाता है और एक द क्लाइमेट करके है, ये जो है वो यहाँ पर आ जाते हैं। इनके द्वारा जो था ये जारी किया गया और इंडिया का रैंक आपको पता चल गया यहाँ पर क्या रहा। अगर हो सकता है लास्ट ईयर का भी पूछ लिया जाए आपसे तो लास्ट ईयर का इंडिया का रैंक 2022 का जो था वो टेंथ था, दसवां नंबर जो था वो इंडिया का था, ये भी पता चल गया। अब टॉप किस कंट्री ने किया, ये क्वेश्चन हमेशा ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो आपको जान जान के थोड़ी सी हैरानी होगी कि टॉप थ्री की पोजीशन जो है वो एम्प्टी रही, खाली रही, किसी भी कंट्री ने जो था वो यहाँ पर टॉप नहीं किया। टॉप थ्री स्थान पर कोई भी कंट्री नहीं आई। रैंकिंग स्टार्ट होती है चौथे, पाँचवें, छठे, सातवें नंबर से। अब इसके कुछ पैरामीटर जो रखे गए होंगे उनके ऊपर जब कोई भी कंट्री नहीं बैठी तो पहले तीन स्थान खाली रह गए। चौथे नंबर पर डेनमार्क आया, पाँचवें नंबर पर स्वीडन आया, छठे नंबर पर चिली आया और सातवें नंबर पर मोरक्को आया और आठवें नंबर पर अपना इंडिया जो है वो आ जाता है। ये आपको अब पता होना चाहिए। देखिए, जब कोई इस तरह का रैंक आया जहाँ पर टॉप में कोई भी कंट्री नहीं आई तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और शायद ये पहले पूछा भी गया है। एच एस जैसे exam में ना इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिलेट होते हैं, ये संभावना बनी रहती है। तो एच एस के साथ साथ पेपर वन में तो डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी क्योंकि दोनों पेपर पब्लिक सर्विस कमीशन ही जो है वो कंडक्ट करवाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which word has been selected as the word of the year 2022 by Collins dictionary. तो बोलते हैं कॉलिन्स डिक्शनरी के द्वारा जो है वो शब्द शब्द इनके वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में किसे चुना गया है। यहाँ पर जो याद रखने लायक चीज़ें हैं वो ये हैं कि कॉलिन्स डिक्शनरी है एक, जिसने जो था वर्ल्ड ऑफ द ईयर 2022 जो था वो जारी किया, क्योंकि अलग अलग डिक्शनरीज जो हैं वो जारी करती हैं, तो कॉलिन्स डिक्शनरी के द्वारा जो था वो जारी किया गया। तो ये परमा क्राइसिस जो था वो रखा गया था, परमा क्राइसिस ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। परमा क्राइसिस जो है वो world of the year 2020, word of the year 2022 आया, ये आप ध्यान रखें। और ये क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन भी जो है वो प्रीवियस सिनेरियो में जो है वो पूछा जा चुका है, तो ये क्वेश्चन भी आपने ध्यान रखना है कि प्रीवियस सिनेरियो में जब पूछा जा चुका है तो इम्पोर्टेंट है। अब अगले जब हम दिसंबर महीना डिस्कस करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है वो उसके द्वारा भी वर्ड ऑफ द ईयर जो है वो चुना जाता है। तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस वर्ड को चुना है, उन्होंने गॉब्लिन मोड को चुना है, गॉब्लिन मोड को चुना है। वो हम जब अगले महीने के करंट अफेयर डिस्कस किए जाएंगे वहाँ पर जो है वो कवर करेंगे। तो गॉब्लिन मोड आप वैसे आप यहाँ से ध्यान रख लीजिए, तो ये आपने यहाँ से ज़रूर ध्यान रखनी है चीज़ें। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं world's longest passenger train has been launched as of November 2022 by. तो बोलते हैं कि नवंबर 2022 तक दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन की शुरुआत जो था वो किसने की थी। अगर हम ट्रेन की बात करते हैं ना तो ट्रेन का नेटवर्क सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? इंडिया में सबसे ज़्यादा नेटवर्क ट्रेनों का है। परंतु सबसे लंबी यात्री ट्रेन जो था वो किसके द्वारा शुरू की गई थी? ये सबसे लंबी यात्री ट्रेन जो था वो स्विट्ज़रलैंड के द्वारा स्टार्ट की गई। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब देखो इंडिया में पहली ट्रेन कब स्टार्ट की गई थी? तो इंडिया में पहली ट्रेन जो था वो 1853 में स्टार्ट की गई थी। ये ट्रेन जो था वो बॉम्बे से लेकर थाने के बीच में जो था वो चली थी, अभी थाने तक जो था ये चली थी। हमारे यहाँ पर भी हिमाचल में भी जो है वो ट्रेनों का नेटवर्क काफ़ी है, काफ़ी तो नहीं कहेंगे, मतलब है नेटवर्क ये आप कह सकते हैं। अब देखो एक तो शिमला से कालका के लिए रेल चलती है, एक चलती है पठानकोट से जोगिंदर नगर के बीच, एक चलती है नंगल ऊना चरारू के बीच में। भानुपल्ली बिलासपुर रेलवे लाइन जो है वो भी जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन ही है, तो वो भी पता होना चाहिए। अगर हम कालका शिमला रेलवे लाइन की बात करते हैं तो ये 1903 में इनॉग्रेट कर दी गई थी। पठानकोट कांगड़ा की बात करते हैं अगर जोगिंदरनगर की जो है 1926 में इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई थी और 1929 में जो था वो लोगों के लिए खोल दी गई थी। और इस तरह से आपने ध्यान रखना है कि वंदे भारत ट्रेन भी जो है वो ऊना से लेकर दिल्ली तक चली है और हिमाचल की फर्स्ट वंदे भारत ट्रेन जो है वो चली है। तो ये सारा इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ से निकल कर आई ट्रेनों के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोलते हैं which country is the host of twenty seventh conference of parties to the UNFCCC. तो बोलते हैं कि यूएनएफसीसी का, का जो सताईस नंबर की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जिसको कॉप ट्वेंटी सेवन भी कहा गया, ये जो था वो कौन सी कंट्री में हुई? तो कॉप ट्वेंटी सेवन ध्यान रखना है कि कहाँ पर हुई, इजिप्ट में जो है वो हुई। ये आपको पता होना चाहिए। Most important question, H S में पूछा जा चुका है, एलाइड में पूछा जा चुका है प्रीवियसली। तो इजिप्ट में जो था वो कॉप ट्वेंटी सेवन की मीटिंग जो था वो हुई। आपको सिर्फ और सिर्फ कॉप ट्वेंटी सेवन ही याद नहीं रखना है, आपको कॉप ट्वेंटी सिक्स भी याद होना चाहिए, क्योंकि प्रीवियस एक एग्जाम में पैटर्न देखा गया कि पिछले साल की मैच करने को दी थी। तो कॉप ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सिक्स जो था वो कहाँ पर हुई थी? ग्लासगो में हुई थी। ग्लासगो जो है वो स्कॉटलैंड में पड़ता है। कॉप ट्वेंटी सिक्स स्कॉटलैंड में होगी। कॉप ट्वेंटी फाइव, कॉप twenty five जो है वो मैड्रिड, मैड्रिड जो स्पेन की कैपिटल है वहाँ पर जो है वो देखने को मिली। और कॉप ट्वेंटी सेवन ये हुई काटोविस में। काटोवाइस जो है वो पोलैंड में पड़ता है, तो पोलैंड में ये होती है। तो 24, 25, 26 और 27 ये आपने ध्यान रखना है। अब अपकमिंग कौन सी है? अपकमिंग होगी 28। तो कॉप 28 जो है वो यूएई जो है वो होस्ट करेगा। यूएई आपने ध्यान रखना है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स आपने ध्यान रखना है।
ये क्वेश्चन एक नंबर का पक्का है कि exam में जो है वो कहीं ना कहीं पर किसी ना किसी exam में ज़रूर जो है ये बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? बोलते हैं Yudh Abhyas is a military exercise held between India and which country. तो बोलते हैं कि युद्ध अभ्यास जो है वो भारत और किस देश के बीच में जो है वो आयोजित होने वाला एक सैन्य अभ्यास है। अब जितनी भी एक्सरसाइजेज होती हैं वो सारी एक्सरसाइज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी टाइम से हम कंटिन्यूसली जो है वो इस अभ्यास सीरीज़ में इन एक्सरसाइजेज को रिवाइज कर रहे हैं। ये जो अभ्यास सीरीज़ है ये होती है एक तो इंडिया, इंडिया के साथ यूएसए जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करता है। ऑप्शन बी सही आंसर है, यूएसए करता है। अभी ये हुई तो इसलिए चर्चा में आई। इसके बारे में देखिए कि इंडिया और यूएस जिन कॉमनली जिन एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करते हैं, एक तो युद्ध अभ्यास हो गया और वज्र प्रहार हो गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है और भी कंट्रीज इसमें होती हैं, परंतु इंडिया और यूएस भी हैं, तो ये नेवी की मालाबार एक्सरसाइज है। एयरफोर्स की रेड फ्लैग एक्सरसाइज है, ये आपने ध्यान रखना है। और एक एयरफोर्स की जो है एक्सरसाइज है कोप इंडिया एक्सरसाइज, ये भी आपने ध्यान रखना है। ये यूनाइटेड नेशन और यूएसए और इंडिया के बीच में होती है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और इंडिया के बीच में होती है। इंडिया और यूएस के बीच में कुछ एग्रीमेंट साइन हुए हैं, वो एग्रीमेंट आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एचएस में पूछे जा चुके हैं। और देखो पूछे जा चुके हैं तो आगे भी पूछे जा सकते हैं किसी न किसी exam में। एक तो है GSOMIA, G S O M I A, इसको general security of military information agreement कहते हैं। जितने भी एग्रीमेंट है ना इंडिया और यूएस के बीच में हुए हैं, इनका मतलब ये है कि एक दूसरे के साथ ना हम इन चीज़ों को शेयर करेंगे। जैसे यहाँ पर ये मिलिट्री का है तो इसमें मिलिट्री का कहा गया है कि हम इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर करेंगे। ये 2002 में जो था वो हुआ था। एक था LEMOA, L E M O A, logistic exchange memorandum of agreement, कि लॉजिस्टिक जो है हम एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करेंगे। ये 2016 में जो था वो हुआ था। लॉजिस्टिक मैंने पहले भी आपको बताया था कि किसी ट्रांसपोर्ट की तरह ही होता है, परंतु इससे थोड़ा सा अलग होता है। किसी चीज़ को एक दूसरे से, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना एक तरह से लॉजिस्टिक ही कहलाया। और एक है कॉम कैसा, C O M C A S, ये 2018 में हुआ था। Communication compatibility and security agreement है ये, ये 2018 में हुआ था। तो ये एग्रीमेंट आपको ध्यान रखने हैं, इंडिया और यूएस के बीच में कौन कौन से ईयर में हुए हैं, ये ईयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए जी, बोलते हैं Morbi bridge on which on the Machchhu river is located in which state. तो मॉरबी ब्रिज में एक हादसा हुआ, काफ़ी लोगों की मृत्यु जो था वो यहाँ पर हो गई। मॉरबी ब्रिज बोलते हैं जो माछू नदी के ऊपर बना हुआ है, ये कौन से स्टेट में स्थित है? तो मॉरबी ब्रिज जो है वो गुजरात में स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर है। अब ये गुजरात में स्थित है, चलो ठीक है, गुजरात में स्थित है।
अब देखो पिछले साल ही गुजरात में इलेक्शन हुए थे तो यहाँ के सीएम भी इंपॉर्टेंट है, भूपेंद्र भाई पटेल जो है वो यहाँ के सीएम हैं। इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं यहाँ की जो नंबर ऑफ सीट्स हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो गुजरात की लेजिस्लेटिव असेंबली में जो है वो कितनी सीट्स हैं, ये क्वेश्चन ज़रूर exam में बन सकता है। हिमाचल के साथ ही यहाँ पर इलेक्शन जो है वो देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो है वो 182, 182 सीट्स जो है वो आती हैं किसकी, विधानसभा सीट्स जिनको आप कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स जिनको कहा जाता है। और इसके अलावा लोकसभा में कितनी सीट्स यहाँ पर आती हैं, तो लोकसभा में, लोकसभा में जो है वो 26 सीट्स जो है वो यहाँ से आती हैं, 26 रिप्रेजेंटेटिव जो है वो लोकसभा से चुनकर आते हैं। और कांग्रेस, सॉरी कांग्रेस नहीं, लोकसभा के अलावा राज्यसभा में कितनी आती हैं, तो राज्यसभा में 11 सीट्स जो है वो यहाँ से आती हैं। तो ये आपने अब ध्यान रखना है कि कितनी लोकसभा में यहाँ से मेंबर चुनकर जाते हैं, कितने विधानसभा में चुनकर जाते हैं। मोरबी ब्रिज जहाँ पर हादसा हुआ वो कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है, माछू नदी के ऊपर बना हुआ है और कहाँ पर है ये भी पता चल गया। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which which city is the host of India Chem 2022 conference. तो बोलते हैं कि इंडिया कैम 2022 कॉन्फ्रेंस में जो था वो किसने इसकी मेज़बानी जो था वो की गई, कहाँ पर की गई, इंडिया की कौन सी सिटी में की गई। ये कैम स्टैंड फॉर केमिकल ही है एक तरह से। तो ये इंडिया कैम 2022 कॉन्फ्रेंस जो था वो न्यू दिल्ली, ऑप्शन बी सही आंसर है। न्यू दिल्ली में जो था ये कॉन्फ्रेंस हुई, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। आपने अगर पिछले साल के पेपर देखे हैं ना, तो पिछले साल के पेपर में ये ट्रेंड रहता है कि अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया तो पूछ लेंगे India Chem 2022 conference host in New Delhi, क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो या सही होगी तो न्यू दिल्ली होगा तो सही कर देंगे, अगर कोई और होगा तो आप गलत गलत कर, कर देंगे। तो इस तरह से ये क्वेश्चन बनते हैं। अगला देखिए क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं operation vigilant storm is a defence exercise conducted between USA and which country. तो ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म जो है ये एक्सरसाइज होती है यूएसए और किस कंट्री के बीच में जो है वो होती है। अब देखो ये यूएसए के साथ होती है, यूएसए के साथ जो है साउथ कोरिया इस एक्सरसाइज को करता है। ऑप्शन बी सही आंसर है, साउथ कोरिया। अब देखो ये दो कंट्रीज हैं, एक नॉर्थ कोरिया है एक साउथ कोरिया है। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में जो बॉर्डर बनता है वो थर्टी एट्थ पैरेलल के नाम से जाना जाता है। जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ बाउंड्री है, वैसे ही नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में जो है वो इस बॉर्डर का नाम थर्टी एट्थ पैरेलल है। चलो थर्टी एट पैरेलल है, ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है एक बार कि थर्टी एट पैरेलल किस कंट्री का है, तो इन नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का ध्यान रखना है। दूसरा operation vigilant storm South Korea के साथ यूनाइटेड स्टेट ने जो था वो किया। ध्यान रखें कि ये जो नॉर्थ कोरिया है इसके साथ यूएसए की कुछ खास बनती नहीं है और साउथ कोरिया के साथ थोड़ा ठीक बनती है, ये आपको पता होना चाहिए। नॉर्थ कोरिया ना तो कुछ कुछ टाइम बाद कभी न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है, कभी कुछ इस तरह की चीज़ें कर रहा है, तो इसलिए जो है वो अग्रेसिव मोड है थोड़ा सा उसका, तो इसलिए जो है वो नहीं बनती, थोड़ा सा डिक्टेटरशिप वहाँ पर आ जाती है।
अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं हमर बेटी हमर मान, ये कैंपेन चलाया गया है, ये कौन से स्टेट के द्वारा चलाया गया है? और ये जो हमर बेटी हमर बेटी हमर मान है, ये कैंपेन जो है वो चलाया गया है कौन से छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा जो है वो चलाया गया है। किसकी? छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा चलाया गया है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ के सीएम कौन है? तो भूपेश बघेल, ये जो है वो छत्तीसगढ़ के सीएम है। इनके द्वारा ये हमर बेटी हमर मान कैंपेन जो है वो चलाया गया था। क्यों चलाया गया? लड़कियों की बेटियों की सुरक्षा के लिए जो था ये कैंपेन चलाया गया था। तो इतना पता होना चाहिए आपको, बेटियों की सुरक्षा के लिए ये अभियान चलाया गया, किस स्टेट ने चलाया, ये आपको पता होना चाहिए। कई बार पूछे गए हैं इस तरह के, इस तरह के, अगर आप प्रीवियस ईयर के, मैं सारा उसी तरह से क्वेश्चंस को डिज़ाइन करता हूँ जो प्रीवियस ईयर के पेपर में जो है वो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ताकि आपका रिवीजन तो हो ही सके, आप नई चीज़ें भी सीख सकें और आने वाले exam में फिर डेफिनेटली आप जो है उस exam को क्रैक कर पाएँ। आपको exam में बैठकर लगे ये कि नहीं, आप आप इस exam को क्लियर कर देंगे इस बार। ठीक है, ये हो गया। ये नेशनल इंटरनेशनल अफेयर का क्वेश्चन है। बोलते हैं टर्की is located between, तो बोलते हैं कि तुर्की जो है वो किसके बीच में स्थित है? तुर्की जो है वो ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी, इनके बीच में जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब देखो, जब एग्जामिनर को थोड़ा सा टफ पेपर पूछना होता है ना, तो वो क्या पूछ लेता है कि ब्लैक सी के साथ कौन कौन सी कंट्रीज जो है वो बॉर्डर शेयर करती हैं। तो ब्लैक सी के साथ यूक्रेन और रसिया, जॉर्जिया, टर्की और बल्गारिया और रोमानिया, ये जो है वो बॉर्डर शेयर करती हैं। तो ये कंट्रीज आपको पता होना होनी चाहिए कि कौन कौन सी कंट्रीज हैं। यूक्रेन हो गया, रशिया हो गया, जॉर्जिया हो गया, टर्की हो गया, बल्गारिया, रोमानिया, ये कंट्रीज़ आपने छः कंट्रीज़ ध्यान रखनी है। और मेडिटेरेनियन सी को जो है वो बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ करती हैं, तो सभी के नाम इंपॉर्टेंट नहीं है। ब्लैक सी को थोड़ा कम करती हैं, तो इनके नाम इंपॉर्टेंट है। तो इनके नाम हमने जान लिए, डेफिनेटली आपको याद रहने चाहिए exam में। अब देखो क्वेश्चन देखो अगला, बोलते हैं which of the following countries has returned to Arab League after eleven year. तो एक कंट्री ऐसी है जिसने 11 वर्षों के बाद अरब लीग को जो है वो वापस ज्वाइन कर लिया है, फिर से वापस वहाँ पर लौट आई है अरब लीग में। तो ये आपने कमेंट करके जो है वो बताना है। अभ्यास सीरीज का जो पार्ट नंबर नाइन था वहाँ पर डिस्कस हुआ है ये क्वेश्चन। अभी हम पार्ट नंबर इलेवन जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। इलेवन इसलिए डिस्कस कर रहे हैं, टेन बीच में मिसिंग मिलेगा, अभी आपको जल्दी ही अपलोड कर दिया जाएगा, क्योंकि टेन महीने टेंथ जो पार्ट है उसमें मई महीने का पार्ट टू जो है वो करंट अफेयर का डिस्कस किया जाएगा। पार्ट वन हमने नौ में डिस्कस कर लिया है जो पार्ट नाइन है, और पार्ट टेन में जो है वो दूसरा भाग जो है वो मई महीने का आ जाएगा। पार्ट इलेवन में तो आपको पता है हम नवंबर 2022 के डिस्कस कर रहे हैं, और 2023 की सीरीज जो है वो पहली अभ्यास का पार्ट वन टू पार्ट टेन जो है वो 2023 के करंट अफेयर से भरा हुआ है सारा। अब ग्यारहवें नंबर का पार्ट जो चलता है वो नवंबर का चलता है।
ये सारा इसलिए है क्योंकि आपका अच्छे से रिवीजन हो सके। आपको पता है कि वैकेंसीज कितनी कम निकल रही हैं, तो अच्छा रिवीजन आपका होना चाहिए। TELEGRAM पर भी हम प्रैक्टिस जो है वो क्विज़ आपको कराते रहते हैं। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल भी मिल जाएगा। TELEGRAM पर ज़रूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पर पीडीएफ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, हर एक जानकारी जो exam में आपकी हेल्प करती है वो दे दी जाती है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.